तो ऐसा क्या था कि बुपेश बखेल ने मोर्चा लगी जंग लगी कॉंग्रेस को थारदार हतियात में तब्दील करते हैं इसका जवाब हमें मिलता है उनके सियासी करियर से बुपेश बखेल जो राजदीती में आये थे उनका कोई भी राजदीती किद्यास नहीं था उनके खांदान का उनके परिवार का राजदीती से कोई दूर दूर तक का वास्ता नहीं था उनके पिता साधान की सांती था 25 साल के उमर में वो यूट कॉंग्रेस में और साल था उनके साथी इंद्रा गांधी जा चुकी थी राजदी का दौर था और इस समय उनके सियासत से जोड़ना शुरू था प्रसे राजदी की अपील भी बहुत थी युगाओं में और इस वज़े से कई युगाओं नों इस डौर दे कॉंग्रेस जोईन की वुपेश बगेल भी ऐसे ही यह की गवा थी और यहां पे उन्हें मिले अपने राजदी को नाम चंदुलाल चंद्राकर चंदुलाल सियासत में आगे जाना क्या थे यह तीन सब्गों कीचड नहीं उचा लोगे एक दूसरी की ब्रेट भराई का जरिया नहीं बनाओं घर जलाने के लिए सियासत का इस्तिमाल नहीं करोगे अपना एक व्यावत अलब व्यावसाय रखोगे इसके जरी तुमको आमदन्नी होती रहे और सियासत लोगों की स्यवा करने के काम है और तीसरा है हम सबढ़ कि आला कमान के आदेश को कभी टुकराओगे नहीं पार्टी के वीतर कभी बगावत खड़ी नहीं करो उपेश वगेल ने इन तीनों सबकों को कांट बात के रख लिया और संगठन की काम में लग उपे मेडिया का और टेलिवीजन मेडिया का बहुत तक्वी इस्तमाल है वह वारों में लगाता लेख लिखते रहे वो रमन सिंग को ताना शाह बताते रहे और उन्हों ने सरकार के गलत मीतियों गलत योजनाओं को खल की जनता के सामने रखा और बीजेपी की खिलाफ एक माहौ बना है प्रचुनाओं को अपने प्रक्षमें पटा के लिए और यही पांग्रेस की काम्याभी की सबसे बड़ी बजारी है